नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। यदि आप लोग अच्छे नहीं हैं तो सबसे पहले आप अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें, उसके बाद फिर अपने पढ़ाई का ख्याल रखें और तीसरे नंबर पे आप अपने जीवन से जुड़ी हुई अन्य चीज़ों का ध्यान रखें। साथियों, यदि आप हमारे साथ लगातार बने हुए होंगे तो आपको पता होगा कि हम लोगों ने एक नए चैप्टर की शुरुआत की थी जिसका नाम था historiography, हिंदी में जिसे आप इतिहास लेखन के नाम से जानते हैं। तो यदि आपने आ, पुराने लेक्चर्स को देखा होगा तो आपको पता होगा कि इतिहास लेखन में हम लोगों ने पांच अध्याय पर पांच टॉपिक्स पे चर्चा की थी। आज हम लोग इतिहास लेखन के ही एक अन्य सेगमेंट पे चर्चा करने वाले हैं जिस टॉपिक का नाम है प्रत्यक्षवादी दृष्टिकोण। ठीक है, प्रत्यक्षवादी दृष्टिकोण, आ, प्र, इसको आप प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन भी कह सकते हैं, प्रत्यक्षवादी history writing ट्रेंड भी आप कह सकते हैं। तो यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो सबसे पहले मेरा आपसे निवेदन है कि आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं और वहां पर आपको एक historiography नाम से एक प्लेलिस्ट मिलेगा। वहां पर लगभग चार से पाँच वीडियोस ऑर्डर वाइज लगा दिए गए हैं। आप वहां जाकर एक एक वीडियो को बारी बारी से देख लीजिए और साथ में नोट्स तैयार जरूर कीजिएगा ताकि एग्जामिनेशन से पहले आपको रिवीजन करने में सुविधा हो सके। और साथ ही साथ आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ में bell icon को प्रेस कर लीजिएगा। और वीडियो यदि आपको पसंद आता है, इन्फॉर्मेटिव लगता है, आप कुछ सीख पाते हैं, तब आप अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए आज के लेक्चर की शुरुआत करते हैं। तो आप लोग लिखें, हेडिंग दे दें, प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन। मेरे ख्याल से इसका अंग्रेजी पॉजिटिविस्ट होना चाहिए, एक बार आप लोग देख लेना, history writing. ठीक है, तो जो हिंदी माध्यम के छात्र हैं वह यह लिखेंगे और जो अंग्रेजी माध्यम के छात्र हैं वह यह लिखेंगे। लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा कि आप हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों लिखिएगा और कोशिश कीजिएगा कि आप जो कुछ भी पढ़ते हैं उसको अंग्रेजी में भी जानें, उसको अंग्रेजी में भी क्या कहते हैं। ठीक है, कई ऐसे टेक्निकल सवाल आते हैं जहाँ पर हम लोग हिंदी में नहीं समझ पाते हैं, तो वहाँ पर अंग्रेजी हमें मदद करती है। इसलिए भाषा कोई भी हो, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, लेकिन अंग्रेजी जानना हमारे लिए उतना ही आवश्यक हो जाता है, क्योंकि अब आगे चल कर के आप हायर एजुकेशन में जाओगे तो हिंदी माध्यम में बहुत कम किताबें उपलब्ध है। ठीक है, इसीलिए आ, मेरा पर्सनल सजेशन है कि आप कोशिश कीजिएगा कि आप दोनों भाषा को ठीक-ठाक बैलेंस बना करके पढ़ाई करें। चलिए देखिए, प्रत्यक्षवादी दृष्टिकोण से पहले हमने आपको पढ़ाया था अनुभव के आधार पे, ठीक है, अनुभववादी दृष्टिकोण पढ़ाया था। ठीक है, अनुभववादी दृष्टिकोण और जो प्रत्यक्षवादी दृष्टिकोण है, और एक बताया था आपको रौंकेवादी, रौंकेवादी दृष्टिकोण। ठीक है, रौंकेवादी दृष्टिकोण के जनक कौन थे? लियोपोल्ड वॉन या फॉन रौंके, जो कि जर्मनी के रहने वाले थे और आगे चल करके वह बर्लिन विश्वविद्यालय में, जो कि जर्मनी की राजधानी है, वहाँ पर एसोसिएट प्रोफेसर के तौर पे कार्यरत होते हैं। और जब वह वहाँ पर एसोसिएट प्रोफेसर बनते हैं तब वहाँ पर वह एक नए इनिशिएटिव की शुरुआत करते हैं जिसका नाम रहता है ग्रेजुएट सेमिनार्स। तो ग्रेजुएट सेमिनार्स में वो नए शोधार्थियों को, न्यू रिसर्च स्कॉलर्स को इनवाइट करते हैं इतिहास लिखने के लिए। तो आप देखोगे कि अनुभववादी इतिहास लेखन जो है और जो रौंकेवादी इतिहास लेखन है, इन दोनों के बीच में काफ़ी सिमिलैरिटीज़ है। यही नहीं, रौंकेवादी, अनुभववादी और यदि प्रत्यक्षवादी, इन तीनों की बात की जाए तो इन तीनों के बीच में भी बहुत ज़्यादा समानता है। तो अक्सर बच्चे लड़के कंफ्यूज कर जाते हैं कि तीनों अलग-अलग नहीं हैं, लेकिन आप ध्यान रखना तीनों में बहुत बेसिक अंतर भी है और तीनों में बहुत ज़्यादा सिमिलरिटीज़ भी है। इसीलिए आपसे सवाल पूछा जाए तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। अनुभवात्मक इतिहास लेखन का फाउंडर माना जाता है रौंके को, और रौंकेवादी इतिहास लेखन का जनक भी माना जाता है रौंके को। रौंके ने भी अपने अनुभव के आधार पर इतिहास लिखने की शुरुआत की थी और अनुभववादी इतिहास लेखन में भी यह बताया गया है कि जो ज्ञान हम लोग इंद्रियों के माध्यम से प्राप्त करते हैं वही ज्ञान मूल ज्ञान होता है, और उसी को बेस बना करके इतिहास लिखा गया, जिसे हम लोग अनुभववादी इतिहास लेखन के नाम से जानते हैं। इसको आपको पूरा और डिटेल में जानना है कि और उन्होंने कौन-कौन सी बातों पर चर्चा की थी और उसमें कौन-कौन से हिस्टोरियन थे, वह कहाँ के रहने वाले थे, तो इसके लिए आप उस वीडियो को जा कर के देख लीजिए।
आई बटन में ऊपर में मैं इसका लिंक डाल दूंगा, ठीक है, उसको भी आप देख लीजिएगा वहाँ से। तो फिलहाल हम लोग यह देखते हैं कि प्रत्यक्षवादी आखिर जो अनुभववादी और रौंकेवादी से कैसे अलग है। तो इन तीनों को सिमिलैरिटीज़ को आप देखोगे तभी चीज़ें आपको स्पष्ट होंगी, ठीक है। यहाँ पर तीन बातें हैं प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन में, इन तीनों बातों को आप ध्यान से देखिएगा। इसको मिटाते हैं, आप हमारे साथ लिखते चलेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा आपके लिए। और जहाँ पर मैं समझाऊं वहाँ पर आप लिखें नहीं, वहाँ पर आप कोशिश करें कि आप ज़्यादा से ज़्यादा समझ सकें, ठीक है। कनेक्ट होने की कोशिश करेंगे और आप एक बार समझ लोगे तो फिर आप दूसरे को समझा सकते हो। और मैं बार-बार अपने छात्रों से बोलता हूँ कि आप पढ़ाई ऐसा करो कि आप दूसरे को पढ़ा सको। एक बार आप जिस किसी भी टॉपिक को पढ़ लीजिए तो उसके बाद आप किसी को पढ़ा सकें और उसके बाद फिर देखिए वो सारा का सारा टॉपिक आपका अपना हो जाएगा। और यदि आपको पढ़ने के बाद आपके अंदर इस तरीके का कॉन्फिडेंस नहीं आ पा रहा है कि आप दूसरे को पढ़ा सकते हैं, तब समझ लीजिए कि कहीं ना कहीं अभी कमी है, अभी और मेहनत की आवश्यकता है। इसीलिए आपके अंदर जो कमी है उसको एक्सेप्ट करने की कोशिश कीजिए। चलिए तीन बातें हैं, तीनों बातों पर ध्यान देते हैं। पहली बात कहता है कि इत-, समाजशास्त्र, राजनीति शास्त्र और अर्थशास्त्र, ठीक है। दूसरी बातें, और दूसरी बात यह है इतिहास, आप लिख लें इसको। और तीसरी बात, इसको मैं समझाऊंगा भी, आप पहले लिख लें इसे, फिर मैं इसको समझाता हूं। तीसरी बात के बारे में कह रहा है कि चलो हिंदी में मैं इसे बोल देता हूं। देखिए, प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन में तीन बिंदु को ध्यान रखिएगा। इस तीन बिंदु के आधार पर ही आप प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन को आप डिफाइन कर सकते हो। इस लेखन में जो जो इतिहासकार आए उनका मानना यह था कि इतिहास भी बिल्कुल पॉलिटिकल साइंस की तरह, इकोनॉमिक्स की तरह एंड सोशियोलॉजी की तरह साइंस है, ठीक।
मोस्ट ऑफ जो सोशियोलॉजिस्ट हुए, मोस्ट ऑफ जो इकोनॉमिक्स हुए और मोस्ट ऑफ जो पॉलिटिकल साइंस के एक्सपर्ट हुए, पॉलिटिशियन नहीं, पॉलिटिशियन तो पॉलिटिकल साइंस पढ़ते भी नहीं हैं और भारत में पॉलिटिशियन बनने के लिए तो पॉलिटिकल साइंस पढ़ने की कतई आवश्यकता नहीं है। तो पॉलिटिक, पॉलिटिकल साइंस के जो एक्सपर्ट थे और जो इकोनॉमिक्स के एक्सपर्ट थे और जो सोशियोलॉजी के एक्सपर्ट थे, इन तीनों के सब्जेक्ट के एक्सपर्ट ने अपने अपने सब्जेक्ट को एक साइंस माना, एक विज्ञान माना। तो प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन में जो इतिहासकार हुए उनका कहना यह था कि इतिहास भी राजनीतिक विज्ञान, अर्थशास्त्र एवं समाजशास्त्र की तरह विज्ञान है, इसीलिए जिन जिन तरीकों का इस्तेमाल, जिन जिन रिसर्च मेथड का इस्तेमाल हम लोग रिसर्च करने के लिए पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट में, इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट में एवं सोशियोलॉजी नामक सब्जेक्ट में करते हैं, उन उन तरीकों का ही इस्तेमाल हम लोग इतिहास में भी शोध करने के लिए, रिसर्च करने के लिए करेंगे। समझ में आ रही बात? पहली बात। दूसरी बात इनका यह कहना था कि इतिहास का जो पाला है, मतलब आप ऐसे समझो, यह बहुत ठेठ भाषा में बात हो रही है ताकि आप समझ सको। यह कहते हैं कि इतिहास का जो पाला है वह वास्तविकता और तथ्यों से पड़ता है, लेकिन पॉलिटिकल साइंस का जो पाला है यानी उसको लिखने के लिए वास्तविकता एवं तथ्यों के से पाला नहीं पड़ता है, उसको उनको ज़रूरत कम पड़ती है। लेकिन प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन के इतिहासकारों का मानना था कि इतिहास लिखने के लिए वास्तविकता एवं तथ्यों की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है। तीसरा बिंदु जो इनका तीसरा बेस था वह इनका मानना यह था, सॉरी, इतिहास में जो घटनाएं होती है वह एक एक करके आगे बढ़ती है। ठीक है, इतिहास में कोई भी ऐसा नहीं है कि अचानक से सारी घटनाएं एक साथ घटेगी, एक एक करके घटनाएं घटती है और एक एक करके इतिहास का निर्माण होता है। पहले एक घटना घटा, फिर क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आगे एक घटना घटेगी, तो इस तरीके से ऑर्डर मेंटेन होता है और फाइनली जा करके एक इतिहास का निर्माण होता है। ऐसा बिल्कुल नहीं होता है कि सारी घटनाएं एक साथ घट गई और इतिहास का निर्माण एक साथ हुआ, ऐसा नहीं है। आज हम लोग जो पढ़ाई कर रहे हैं यूट्यूब के माध्यम से, आने वाला समय के लिए एक इतिहास होने वाला है। ठीक जैसे आप देखोगे पहले सत्रह सौ सत्तावन की लड़ाई होती है जो प्लासी की लड़ाई के नाम से जानते हो, फिर बक्सर की लड़ाई होती है सत्रह सौ चौंसठ में। तो देखो एक घटना घटी, फिर दूसरी घटना, फिर तीसरी घटना, फिर चौथी घटना, इस तरीके से घटनाएं घटती जाती है और एक इतिहास का रूप लेती है। तो यह तीन बातें प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन के इतिहासकारों का कहना था और यही इनका बेस था, ठीक है, यही इनका आधार था अपने इतिहास लेखन का। तो मेरे ख्याल से यदि आप इस तीन बिंदु को समझ लेते हो तो प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन को आप आसानी से डिफाइन करेंगे और एक पैराग्राफ आप आसानी से लिख सकते हैं, चाहे आप सब्जेक्टिव फॉर्म में लिखना चाहें या फिर आप ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में लिखना चाहें, आप जैसे भी लिखना चाहें आप लिखिएगा, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं। यहाँ तक स्पष्ट है, जहाँ पर समझ में नहीं आए वहाँ पर आप मुझे टाइम शेड्यूल याद रखना, इतना बज के इतना मिनट, ठीक है, और वहीं पे मुझे कमेंट सेक्शन में आप बता देना कि यहाँ पर जो आपने बातें की थी वह मुझे समझ में नहीं आया, ठीक है, तो मैं कोशिश करूँगा कि उसे अगली बार से उस तरीके के टर्म का ध्यान रखूँ, है ना, या फिर कमेंट सेक्शन में आपका जवाब दे सकूँ उसका सॉल्यूशन। चलो आगे बात करते हैं। अब देखिएगा कि कहीं पर भी किसी भी विचारधारा के लोग रहते हैं, चाहे वह हिस्टोरियन हो, सोशियोलॉजिस्ट हो, या फिर किसी भी कंट्री में चले जाएं, डेमोक्रेटिक लोग हों या किसी भी विचारधारा के लोग हों, उनमें भी एक विचारधारा में भी कई विचारधाराएं बटी हुई होती है। जैसे उदाहरण के तौर पे एक ही धर्म, धार्मिक विचारधारा के अंतर्गत कुछ लोग सॉफ्ट होते हैं, कुछ लोग बहुत हार्श होते हैं अपने आइडियाज़ को लेकर के। तो जो हार्श होते हैं उन्हें हम लोग कहते हैं दक्षिणपंथी विचारधारा के लोग या फिर कट्टरपंथी विचारधारा के लोग। दक्षिणपंथी नहीं कह के कट्टरपंथी हम लोग कहेंगे। अंग्रेजी में फैनेटिकल बोलते हैं, ठीक है, अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, fanatical, F A N A T I C A L, fanatical लोग, ठीक है। जो फैनेटिकल पीपल हैं वो हर एक आइडिया में होते हैं, यह ध्यान रखिएगा, हर एक विचारधारा में फैनेटिकल लोग होते हैं। उसी तरीके से पॉजिटिविस्ट जो अप्रोच है, जो प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन है, इसके अंतर्गत भी बहुत सारे कट्टरपंथी इतिहासकार हुए हैं। यह बात सुनकर आपको अजीब लगेगा, लेकिन यह बात बिल्कुल सही है कि यहाँ पर भी इतिहास लेखन में भी कई तरह के कई लोग जो हुए वह कट्टरपंथी फैनेटिकल हिस्टोरियन हुए। उनके नाम क्या-क्या थे और उन्होंने कौन-कौन सी किताबें लिखी और उनका क्या कहना था, उस पे हम लोग अब चर्चा करते हैं। देखिए इसको आप लिख लिए, ठीक है, आप समझने की कोशिश ज़्यादा करना। जो फैनेटिकल लोग थे उनका कहना यह था कि ज्ञान सिर्फ वही है जिसको हम लोग देख सकते हैं प्रत्यक्ष अनुभूति से। प्रत्यक्ष का क्या मतलब होता है, जिसको आप देख सकते हैं, छू सकते हैं, जिसको आप अनुभव कर सकते हैं, ठीक। जैसे आप बोलते हो ना, प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं होती। आप सुने होंगे अक्सर गांव वगैरह में इस तरीके के प्रोवर्ब, इस तरीके के कहावत। तो जो कट्टरपंथी इतिहासकार थे वह कहते थे कि सिर्फ और सिर्फ नॉलेज हम लोग उसी चीज़ को मानेंगे जिसकी हम लोग प्रत्यक्ष अनुभूति कर सकते हैं। यानी कि जिसकी हम लोग प्रत्यक्ष अनुभूति नहीं कर सकते उसका कोई भी अस्तित्व नहीं होता है। उस तरीके का नॉलेज इस वर्ल्ड में, इस यूनिवर्स में एग्जिस्ट नहीं करता है। यह किनका मानना था? कट्टरपंथी प्रत्यक्षवादी इतिहासकारों का मानना था ऐसा। लेकिन आप देखोगे कि बहुत सारे चीजें जिसको हम लोग अनुभव नहीं करते हैं वह भी ज्ञान का सोर्स होता है, वह भी फैक्ट का सोर्स होता है। तो कट्टरपंथी किसी भी विचारधारा के लोग रहेंगे, चाहे वो धार्मिक विचारधारा के हों, राजनीतिक विचारधारा के हों, या फिर इतिहास लेखन जो कि अपने आप में एक विचारधारा ही है, तो इतिहास लेखन के हों, उनके अंदर भी यदि इस तरीके की भावनाएं रहेंगी तो वह शत प्रतिशत किसी भी हाल में सही होने वाला नहीं है। लेकिन यहाँ पर हम लोग सही और गलत के लिए नहीं पढ़ रहे हैं, यहाँ पर हम लोग उनकी राय को जानेंगे कि वो लोग क्या कह रहे थे, क्योंकि हमें एग्जाम क्रैक करना है, हमें सीखना है। यहाँ पर हम लोग किसी को गलत और सही नहीं ठहराएंगे। एक बार नाम देख लेते हैं कि उसमें कौन-कौन लोग थे और उनका नाम भी आप लिख लीजिए। ठीक है, नाम थोड़ा टफ है तो मेरे ख्याल से मैं आपको लिखवा देता हूं और आप लिख लीजिए नाम। <clears throat> नाम जो है वह है फ्रांस के रहने वाले हैं। आप कंट्री के साथ लिखिएगा ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो आगे चल करके। उनका नाम है नूमा देनिस। नूमा दे, बहुत बड़ा नाम है, नूमा देनिस फुस्तेल द कुलान। यह फ्रेंच में नाम है, इसलिए आप कंफ्यूज मत होना। और इसी में फ्रांस से ही एक और व्यक्ति हैं जिनका नाम है हिप्पोलाइत तेने। हिप्पोलाइत तेने। दूसरे व्यक्ति का नाम लिखें। यह दो व्यक्ति हैं, यह दोनों के दोनों फ्रांस से हैं। ठीक, अगला जो व्यक्ति है वह है इंग्लैंड से। इनका नाम है टॉमस बकल। स्पेलिंग आप देख लेना, स्पेलिंग हो सके मिस्टेक भी हो सकता है, तो आप नाम पे ध्यान दीजिएगा। ठीक है, चलो और कौन है एक, चलो ठीक है, ठीक है। बकल की एक किताब है, बकल की किताब को आप लिख लीजिए। इनका बुक का नाम है, बुक का नाम आप लिख लो, हो सकता है इससे सवाल पूछा जाए, history of civilization in England.
टाइम की बात की जाए तो अठारह सौ सत्तावन से लेकर इकसठ, सिक्सटी वन तक, ठीक है। और इस किताब में क्या बात किया है बकल ने? इस किताब में बात किया है ब्रिटिश क्लाइमेट के बारे में। किसके बारे में? ब्रिटेन की जलवायु के बारे में, वहाँ के वेदर के बारे में बात किया है, ठीक है। और वहाँ के क्लाइमेट जब मैंने बोल दिया तो वेदर, आप वेदर भी लिख लो, साथ में आप ज्योग्राफी भी लिख लो, ठीक है। वहाँ के ज्योग्राफी के बारे में भी इन्होंने बात किया है। और हिप्पोलाइत तेने की एक किताब है, इसे भी आप लिख लें, हो सकता है इससे सवाल पूछा जाए तो किताब का इनका नाम थोड़ा बड़ा है, इसलिए आप पहले इसे लिखो, इसको मैं मिटाऊंगा, फिर हिप्पोलाइत तेने की किताब को भी लिख देता हूँ। चलो वीडियो पॉज करके आप लिख लीजिएगा। हिप्पोलाइत तेने जो फ्रांस के हिस्टोरियन हैं, उन्होंने किताब लिखा है और यह फ्रांसीसी भाषा में ही इसका नाम है, इसलिए थोड़ा टफ है, तो आप घबराएं नहीं। ला ओरिजिने the la France, the la France contemporaine, contemporary को बोला गया है। और इसमें जो टाइम की बात की जाए तो 1874 से लेकर 1893 के बीच में, ठीक है। और इसमें बात किसकी की गई है? रेखा गणित की, अलजेब्रा की, ठीक है। चलो अब देखिए कि यहाँ पर तीन चार लोगों का नाम मैंने बताया, ठीक है। इन सभी लोगों का मानना यह था कि बिना प्रत्यक्ष अनुभूति के जो कोई भी ज्ञान प्राप्त किया जाता है उसका अस्तित्व इस दुनिया में नहीं है, इसीलिए सिर्फ उसी ज्ञान को हम लोग ज्ञान मानेंगे जिसकी प्रत्यक्ष अनुभूति की जा सकती है। तो यदि आपसे इस तरीके का सवाल पूछा जाए तो आप इनका नाम याद रखिएगा और किताब का नाम भी आप ध्यान में रखिएगा, आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है, ठीक है। आगे बात करते हैं, इस परंपरा में और कौन-कौन लोग हुए हैं और किनका किनका कंट्रीब्यूशन रहा है उसके बारे में जानते हैं। ये लोग तो कट्टरपंथी लोग थे, इन्होंने जो किताब लिखा, किताब में क्या बात है कि इस पे चर्चा हो गई, और इस परंपरा को धीरे-धीरे कर करके किन लोगों ने आगे बढ़ाया उसके बारे में अब हम लोग डिस्कशन करते हैं।
अब देखिए जिन लोगों का नाम हम लोग पढ़ने जा रहे हैं अब वो लोग कट्टरपंथी नहीं हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। कट्टरपंथी जो लोग थे उनका नाम हम लोगों ने पहले ही पढ़ लिया और उनके किताब के नाम के बारे में भी और उनके क्रियाकलाप के बारे में भी जान लिया, ठीक है। अब देखिए इसमें जो नाम है वह पहला नाम है, आप लिखें, जर्मनी के इतिहासकार हैं और इनका नाम है दरअसल थियोदोर मोमसेन, थियोदेर मोमसेन। और टाइम की यदि बात की जाए तो वह 1874 से लेकर 1893, ठीक है। यह कौन है? यह दरअसल रोंके का शिष्य था, रोंके का स्टूडेंट था। इन्होंने किताब लिखा रोमन history, कितने वॉल्यूम में? 3 वॉल्यूम में। इसको ध्यान रखिएगा आप, ठीक है। जर्मनी का है, इन्होंने क्या लिखा? रोमन history. और दरअसल जो जब रोमन history इन्होंने लिखा तो इनको जाना भी जाता है रोमन history के नाम से ही, ठीक है। रोमन जैसे हर एक इतिहासकार अपनी अपनी किताब लिखते हैं तो किसी का एक किताब होता है जो बेंचमार्क काम हो जाता है, जिसके वजह से उसे जाना जाता है। जैसे आप मूवी देखते हो तो कई सारे हीरोज के एक मूवी आते हैं जिसको आप बोलते हो कि ब्रेक थ्रू, जहां से उनको ब्रेक मिला उस मूवी के लिए उन्हें जाना जाता है कि वहां से फिर वह नाम कमाते हैं। उसी तरीके से इतिहासकार के जीवन में भी, लेखक के जीवन में भी कोई एक रचना होती है, कोई एक किताब होती है जिसको बेंचमार्क माना जाता है, जहां से वह उनको प्रसिद्धि मिलती है। यहाँ पर जो यदि बात की जाए थियोडोर मोमसन की, तो यहाँ पर इन्होंने रोमन history लिखा था 3 वॉल्यूम में और इसी के वजह से इनको प्रसिद्धि मिली थी, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। और आगे बात करते हैं अगला जो है, आ, अच्छा चलो, रोमन history जब लिखा तो आपको पता होना चाहिए कि रोमन history में इन्होंने क्या चर्चा किया होगा। रोमन इकोनॉमी के बारे में, रोमन सोसाइटी के बारे में, रोमन कल्चर कंडीशन के बारे में, रोमन के ज्योग्राफी के बारे में और रोमन का इतिहास के बारे में, ठीक है। इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर इन्होंने चर्चा की थी। आगे बात करते हैं दूसरे नंबर पे, ठीक है। चलो एक दो किताब और इन्होंने लिखे, उस किताब का नाम भी आप लिख लीजिए। रोमन history तो चलो ठीक था। दूसरे नंबर किताब की बात की जाए तो दूसरा किताब provinces of the Roman empire, लिखें आप, provinces of the Roman empire from Caesar to, from Caesar कौन है? सीजर रोम का शासक था, ठीक है, सीजर टू डायोक्लोटियन, यह भी डायोक्लोटियन भी कौन है? रोम का शासक रहा है, ठीक है। और एक किताब और है Roman public law, Roman public law, ठीक है, इस बात को भी ध्यान रखिए। और एक किताब का संपादन इन्होंने किया था, ये इन तीन किताब को इन्होंने लिखा, एक किताब का इन्होंने संपादन किया और उस किताब का नाम फ्रेंच भाषा में है, ठीक है, कार्पस ऑफ लातिन, दिख रहा है आपको, ठीक है, corpus of Latin inscriptions, inscription क्या, अभिलेख, ठीक है। चलो, तो इसको आपने यदि लिख लिया है तो फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इसमें आपको ज़्यादा कुछ जानना नहीं है, बस लेखक का नाम जो मैं बता रहा हूँ उसको ध्यान में रखिएगा, ताकि आपसे सवाल आए कि निम्न, निम्नलिखित में से कौन सा इतिहासकार प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन से संबंधित नहीं है। तो नहीं है वाला ही सवाल दरअसल यूजीसी नेट पूछता है, या फिर आप किसी भी यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस एग्जामिनेशन देंगे, या फिर आप आरपीएससी का एग्जामिनेशन देते हैं, जहां पर भी असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी से पहले वो लोग एग्जामिनेशन लेते हैं, तो वहां पर भी इससे बहुत सवाल पूछे जाते हैं इतिहास लेखन से। तो इस चैप्टर को बहुत बारीकी के साथ पढ़िएगा और ध्यान से मेहनत कर करके पढ़िएगा, ठीक है। किताब का नाम भी जरूर लिखिएगा, एक भी चीज़ मिस करेंगे तो फिर आपको बहुत दिक्कत होगा। अब इसी, इसी कड़ी में यदि इसी सीरीज में आगे बात की जाए तो इसी में दूसरे जो इतिहासकार हुए जिन्होंने प्रत्यक्षवादी परंपरा को आगे बढ़ाया, उनका नाम है लॉर्ड एक्टन, ठीक है। तो लॉर्ड एक्टन ने कौन किताब लिखी और उस किताब में क्या था, अब उसके बारे में आप लिखिए। दूसरे व्यक्ति का नाम है इतिहासकार का, वह है लॉर्ड एक्टन, ठीक है। लॉर्ड एक्टन का टाइम लिख लें, 1834 से लेकर 1902 तक इसका टाइम फ्रेम है, ठीक है। इसने जो अपना कंट्रीब्यूशन दिया है वह कैम्ब्रिज मॉडर्न history, कैम्ब्रिज मॉडर्न history जब लिखा जा रहा था तो इसका पहला जब संपादन किया गया तो उस पहले संपादन में, फर्स्ट संस्करण में लॉर्ड एक्टन ने अपना कंट्रीब्यूशन दिया था, ठीक है। और लॉर्ड एक्टन का मानना दरअसल यह था कि आने वाला समय में, यानी कि आने वाले भविष्य में जब सारे फैक्ट एक साथ कलेक्ट हो जाएंगे तब जाकर के अल्टीमेट history लिखा जाएगा। लेकिन क्या ऐसा संभव है? क्या सारे फैक्ट को एक साथ कलेक्ट किया जा सकता है? नहीं, क्योंकि समय के साथ साथ फैक्ट भी बढ़ते जाएंगे। तो जो बात लॉर्ड एक्टन यहाँ पर कह रहे थे वह बात चलो ठीक है, यह एक यूटोपियन आइडिया की तरह लगता है। तो एक्टन का कहना यह था कि आने वाले समय में, फ्यूचर में यदि सारे फैक्ट को एक साथ कलेक्ट कर लिया जाए तभी जाकर के अल्टीमेट history लिखा जा सकता है। तो यदि आपसे यह बात पूछी जाए कि अल्टीमेट history लिखने की बात किसने की थी, तो लॉर्ड एक्टन ने की थी, ठीक है। यहाँ तक स्पष्ट है, तो आगे बढ़ते हैं। तीसरे नंबर के इतिहासकार को का नाम लिखें और इसमें है, उनका नाम है जेबी बरी, बहुत ही फेमस व्यक्ति हैं जेबी बरी। और यह कौन है? यह अंग्रेजी ब्रिटिशर्स हैं, इंग्लिश मैन है, है ना। तो ऑब्वियस सी बात है इंग्लैंड के रहने वाले होंगे, ठीक है, समझ गए होंगे आप बात। टाइम फ्रेम लिख लो 1861 से लेकर 1927 तक। अब देखो इन लेखक का आप जब समय देख रहे हैं तो आप देखो कि यह 19वीं सदी से लेकर के 20वीं सदी के पूर्वार्ध तक ही, ठीक है, 20वीं सदी के पूर्वार्ध तक ही यह लोग जिंदा हैं। यह 1902 में चले गए, यह 1927 में चले गए। एक लेखक और होंगे मेरे ख्याल से, तो वह भी इसी के टाइम फ्रेम के आसपास वह भी चले जाएंगे। तो यदि आपसे पूछा जाए कि प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन का समय कब से कब रहा है, तो आप यह बो-, बोलिएगा, ठीक है, यह चीज इसमें कॉमन है, आप अपना दिमाग लगाइएगा, ठीक है। 19वीं सदी से लेकर के 20वीं सदी के बीच में है प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन। इन्होंने क्या कहा उसके बारे में हम लोग देखते हैं, ठीक है। किताब लिख लीजिए, किताब का नाम है history of Greece, history of Greece. और दूसरा किताब का नाम है a history of the later Roman empire.
ठीक है, यह दो किताबें इन्होंने लिखी। और एक्टन का कहना यह था, सॉरी जेबी बरी का कहना यह था कि इतिहासकार जब इतिहास लिखते हैं तो उन्हें फैक्ट के बारे में बहुत ही ज़्यादा सचेत होना चाहिए और फैक्ट को कलेक्शन करने में, उसको कलेक्ट करने में उनके अंदर एक्सपर्टनेस होनी चाहिए। हिंदी में बोलते हैं पांडित्यपूर्ण होना चाहिए उन्हें, उन्हें उस बारे में विशेषज्ञ होना चाहिए, तभी वह फैक्ट को कलेक्ट करें, तभी इतिहास बेहतरीन तरीके से लिखा जा सकेगा। यह किनका मानना है? जेबी बरी का। जेबी बरी कौन है? अंग्रेजी इतिहासकार हैं, अंग्रेज इतिहासकार हैं जिन्होंने लिखा history of Greece and a history of the later Roman empire. ठीक है, अब देखोगे कि मोस्ट ऑफ जो हिस्टोरियंस हैं they are belonging from positivist approach and they are focusing on, uh, completely Roman history. So if you want to, uh, uh, give a lecture on this topic, you will say that कि positivist अप्रोच के अंतर्गत रोमन history को सेंट्रलाइज किया गया है, रोमन history को ही केंद्र में रखा गया है। और इसकी शुरुआत कहाँ से हो रही है? जर्मनी से हो रही है। ठीक है, इसके फाउंडर जर्मनी से ही थे, पहले जिनकी बात की जर्मन इतिहासकार की बात की थी हमने। तो देखिएगा कि 19वीं सदी और 20वीं सदी तक इसका प्रभाव लगभग पूरी दुनिया पर रहता है। ठीक, एक इतिहासकार और है इसमें, उसका भी नाम लिख लिया जाए। अगला जो, अ, इतिहासकार है उनका नाम है, दो व्यक्ति हैं, ठीक है, चौथे नंबर पे हैं, ठीक है, सीबी लांगलुआ, और अगले हैं उनका नाम है चार्ल्स सैनिएबो। ठीक है, सैनिएबो। किताब की बात की जाए तो इन्होंने एक किताब लिखा था सैनिएबो ने, किताब का नाम है introduction to the study of history. यह अठारह सौ अंठानवे में किताब छपा था। ठीक है, और इस किताब में भी बात किया गया है किस चीज़ की, फैक्ट को सही तरीके से कलेक्ट करने की। इस किताब में भी क्या बात किया गया है, फैक्ट को सही तरीके से कलेक्ट करने की। और बोला गया है कि जब हिस्टोरियन इतिहास को लिखें तो कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा इम्पैक्टिव तरीके से, इफ़ेक्टिव तरीके से, प्रभावशाली तरीके से इसको लिख सके, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस पर उसका प्रभाव पहुंच सके। ठीक है, तो प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन में जो जो इतिहासकार हुए हैं उस उनके बारे में हमने आपको एक एक करके बता दिया, इससे ज़्यादा इसमें आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। तो किताब का नाम याद रखिएगा और उनका जो मैंने शुरुआती दौर में उनका जो बेस बताया जिसके आधार पे उन्होंने अपने इतिहास लेखन की शुरुआत की थी, उन तीन बिंदुओं को भी ध्यान में रखिएगा। ठीक है, चलिए अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं हम लोग इसके आलोचना के बारे में। ठीक है, इसके कई सारे आलोचक हुए प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन के, और इसमें भी सबसे अच्छी बात क्या है कि रोंके के जो शिष्य हुए हैं कई सारे, कई सारे जो उनके स्कॉलर्स हुए, स्टूडेंट हुए, उन्होंने ही प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन की आलोचना की है। तो उनका भी एक बार नाम जानते हैं और उनके भी किताब के बारे में हम लोग देखते हैं। ठीक है, तो आप लिख लें प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन की आलोचना। क्रिटिक्स, ठीक, क्रिटिक्स में लिखते हैं हम लोग कौन कौन है, नाम के साथ बात करेंगे, है ना। पहले का नाम है जोहान गुस्ताव द्रोसेन। टाइम लिख लीजिए 1808 से लेकर अठारह सौ चौरासी। ठीक, चलो दूसरे नंबर पे, दूसरा नंबर है जैकब वर्कहार्डर्ट। ठीक, इनका टाइम है 1818 से लेकर अठारह सौ संतानवे। ठीक, और तीसरा नंबर लिखें ऑगस्टन थियरी, व्यक्ति का नाम है अठारह सत्रह सौ पंचानवे से लेकर अठारह सौ छप्पन। चौथे का नाम लिखें, उनका नाम है ज्यूल मिशले।
और इनका टाइम है सत्रह सौ अंठानवे से लेकर अठारह सौ चौहत्तर। ठीक है, अब देखिए, चलो ठीक है, ठीक है, ठीक। यह जो है जोहान गुस्तान द्रोसेन, यह दरअसल रोंके के शिष्य थे। कौन थे? रोंके के शिष्य थे। और यह भी बर्लिन विश्वविद्यालय में, जहां पर रोंके प्रोफेसर थे, उसी विश्वविद्यालय में एसोसिएट प्रोफेसर के तौर पे यह भी कार्य कर रहे थे। कब से कब? यदि बात की जाए तो अठारह सौ उनसठ से लेकर अठारह सौ चौरासी ईस्वी तक, अठारह सौ उनसठ से लेकर चौरासी ईस्वी तक यह बर्लिन विश्वविद्यालय में प्रोफेसर थे और उसी विश्वविद्यालय में रोंके भी प्रोफेसर हुआ करते थे। तो दोनों में साथ ने पढ़ाई की थी। लेकिन जो गुस्तान द्रोसेन है यह रोंके का शिष्य था। तो रोंके ने जब अनुभववादी इतिहास लेखन, प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन की वकालत की तो उसका इन्होंने क्रिटिसाइज किया और यहाँ तक बता दिया कि एक नपुंसक की वस्तुपरकता, रोंके का जो नज़रिया था उस नज़रिए को इन्होंने कहा कि एक नपुंसक की वस्तुपरकता है। ठीक है, जिस वस्तुपरकता की बात की थी रोंके ने, उस वस्तुपरकता को इन्होंने कहा कि यह एक नपुंसक की वस्तुपरकता है। एक शिष्य ने अपने गुरु के बारे में, गुरु के स्टेटमेंट के बारे में ऐसा कहा। ठीक है, यहाँ पर क्रिटिक्स के तौर पे कह रहे हैं, इसको किसी और वे में लेने की आवश्यकता नहीं है। जैकब वर्कहार्डट ने भी आलोचना की, यह भी बर्लिन में ही था। अगस्टुन थ्योरी ने भी इसकी आलोचना की और ज्यूल मिशले ने भी इसकी आलोचना की है। ठीक है, ज्यूल मिशले के बारे में एक बात लिख लीजिए कि इसका जो विचार था वह रोमांटिसिज्म से प्रभावित था। रोमांटिसिज्म क्या होता है हम लोग आगे बात करेंगे इस पे, बहुत बड़ा टर्म है तो इसको बाद में हम लोग इस पे चर्चा करेंगे। ठीक है, इतना ध्यान ये जान लीजिए कि ज्यूल मिशले का जो आइडिया था वह हिस्टोरिक रोमांटिसिज्म से इम्पैक्टिव था, उससे प्रभावित था, उसी से ज़्यादा वह प्रभावित था इसका विचारधारा। तो यह चार लोगों ने इसकी आलोचना की है। ठीक है, उसके बाद और हम लोग देख लेते हैं आ, और कौन-कौन से लोग थे इन्होंने जो आलोचना की थी। ठीक है, किसी और का नाम नहीं। ठीक है, अब देखते हैं कि प्रत्यक्षवादी की आलोचना और किसलिए भी की गई। प्रत्यक्षवादी जो थे वह प्रकृति विज्ञान के थ्योरी में भरोसा करते थे। ठीक है, जो नेचुरल साइंस था उसके थ्योरी में बिलीव करते थे। लेकिन आगे चल करके इसी में एक आगे चल करके एक सापेक्षता का सिद्धांत आता है जब आइंस्टीन चल करके आते हैं, कब? 1913 ईस्वी में, ध्यान रखिए। ठीक है, आलोचना में ही हम लोग अभी बात कर रहे हैं।
यदि यह बात की जाए तो आप देखोगे कि बीसवीं सदी आ चुका है, ठीक, और ये लोग प्रत्यक्ष ज्ञान पर ही भरोसा कर रहे हैं और साथ ही साथ प्रकृति विज्ञान पर भी भरोसा कर रहे हैं, ऐसी बात नहीं है, ठीक। लेकिन 1913 में आइंस्टीन ने एक थ्योरी दिया और उस थ्योरी का नाम था सापेक्षता का सिद्धांत। इसको आप लिख लीजिएगा। एक पॉइंट और आप लिखें, जब हम लोग जर्मनी की बात कर रहे थे तो 1818 का जिक्र बहुत बार बार आ रहा था, तो 1818 भारतीय इतिहास में बहुत महत्वपूर्ण है। इसी साल कार्ल मार्क्स का जन्म भी हुआ है, ठीक है। और इसी साल जर्मनी का जो बहुत बड़ा विश्वविद्यालय है, बोन विश्वविद्यालय, जहाँ पे मार्क्स ने पढ़ाई की थी और भारत से अंबेडकर ने पढ़ाई की थी, उसकी स्थापना भी इसी समय की गई थी। यह दो फैक्ट इससे आप 1818 से ध्यान में रखिएगा, ठीक है। 1913 में जब सापेक्षता का सिद्धांत आइंस्टीन ने दिया तो जो प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन का जो तर्क था इतिहासकारों का, उनके सारे के सारे तर्क खारिज हो गए, ठीक है। और फिर यहाँ से क्या हुआ, अल्बर्ट आइंस्टीन का थ्योरी चलने लगा। इसीलिए इसको भी, सापेक्षता के सिद्धांत को भी प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन के आलोचना के तौर पे काउंट किया जाता है, देखा जाता है। आगे यदि बात करें तो उसमें और भी लोग हैं जिन्होंने आगे चल करके सापेक्षतावाद की थ्योरी को आगे बढ़ाया, ठीक। यहाँ तक तो प्रत्यक्षवाद की थ्योरी को आगे बढ़ाया जा रहा था, लेकिन 1913 में जब सापेक्षतावाद का सिद्धांत आया तो इस सिद्धांत को को कई इतिहासकारों ने, ठीक है, इस सिद्धांत को कई इतिहासकारों ने भी आगे बढ़ाने का काम किया। उसमें कौन-कौन लोग हैं, उसमें जर्मनी के भी लोग थे, ठीक है। तो उसका भी आप नाम लिखें, नाम क्या है उनका, दो चार लोग हैं, उनका भी नाम लिख लिया जाए। पहला है जर्मनी से ही है, विलियम विल्हेम डेल्थी, इनका टाइम है 1833 से लेकर 1911, ठीक। दूसरे हैं इटली का व्यक्ति है और बेनेडेटो क्रोचे इनका नाम है। इनका टाइम है 1866 से लेकर उन्नीस सौ बावन, प्रथम लोकसभा चुनाव भारत का, ठीक है। तीसरा इंग्लैंड में एक व्यक्ति हुआ, उसका नाम हुआ आरजे कॉलिंगवुड, बहुत फेमस व्यक्ति है। इसने किताब लिखी थी, उस किताब का नाम लिख लीजिए, उससे सवाल हमेशा पूछा जाता है, I the idea of history, the idea of history, ठीक। कॉलिंगवुड के टाइम की यदि बात की जाए तो वह है अठारह सौ नवासी, अठारह सौ नवासी में क्या हुआ था? मेरे ख्याल से इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। अठारह सौ नवासी से 1943 भारत छोड़ो आंदोलन के ठीक एक साल बाद तक, ठीक ठीक एक साल बाद यह मर गए। तो कॉलिंगवुड की किताब लिख लीजिए, द आइडिया ऑफ history, इससे सवाल कई बार पूछा गया है। तो इन लोगों ने सापेक्षतावाद के सिद्धांत को आगे बढ़ाया। इनके आगे चल करके अमेरिका से एक हिस्टोरियन हुए जिनका नाम है कार्ल बेकर, ठीक है, लिख लीजिए कार्ल बेकर। तो कार्ल बेकर ने भी इनके थ्योरी को आगे बढ़ाया, ठीक है। तो कॉलिंगवुड, कार्ल बेकर का कहना यह था कि इतिहासकार के लिए इतिहास के तथ्यों का अस्तित्व, ठीक है, इस स्टेटमेंट को ध्यान से सुनिए। कार्ल बेकर एक अमेरिकन हिस्टोरियन हुआ, उसने कहा कि इतिहासकार के लिए किसी भी तथ्य का अस्तित्व तब तक नहीं है जब तक कि उस तथ्य का उपयोग इतिहास के निर्माण में न कर लिया जाए। समझ में आ रही बात? और इसी बात को बहुत पहले ई एच कार ने कहा, उसके बाद ई एच कार ने कहा, पहले नहीं, ई एच कार ने इस बात को कहा था कि सारे के सारे हिस्टोरियन अपने चॉइस के अकॉर्डिंग फैक्ट को कलेक्ट करते हैं और उसी फैक्ट को इतिहास के तौर पे इतिहास लेखन में उसका इस्तेमाल करते हैं और फिर वह चीज़ें हमारे पास इतिहास के तौर पे चल करके आती हैं। इसी बात को आगे बढ़ाते हुए कॉलिंगवुड ने यहाँ तक कह दिया कि इतिहास जो है पूरा का पूरा इतिहास वह विचारों का इतिहास है। किसका इतिहास है? Thought of history, history of thought, ठीक है। किसने कहा था? यह स्टेटमेंट याद रखिएगा, सारा का सारा इतिहास विचारों का इतिहास है। निम्नलिखित में से किस इतिहासकार का कथन है? आरजे कॉलिंगवुड। दूसरी बात, इतिहासकार के लिए कोई भी तथ्य तब तक इतिहास नहीं है जब तक कि उस फैक्ट का उपयोग इतिहास के निर्माण के लिए न कर लिया जाए। यह स्टेटमेंट किसका है? कार्ल बेकर का। कहाँ का हिस्टोरियन है? अमेरिका का। तीसरा व्यक्ति जो कि इंग्लैंड का ही है, उसका नाम है E H Carr. E H Carr वहां से और आगे निकल जाते हैं और ई एच कार का कहना यह था कि तथ्य तभी बोलते हैं जब इतिहासकार उन्हें उनसे ऐसा करने के लिए कहते हैं। इतिहासकार ही तय करता है कि किस तथ्य को और किस क्रम या संदर्भ में बोलने देना है। और आगे बढ़ कर के कहते हैं कि कोई भी फैक्ट, ठीक है, कोई भी तथ्य एक बोरी की तरह है। बोरी क्या, जो स्कूल में हम लोग बचपन में सरकारी स्कूल में जिसको बिछाकर बैठकर पढ़ते थे, जिसमें चावल वगैरह हम लोग भरते हैं, बोरी, हमारे यहाँ उसको बोरा बोला जाता है, ठीक है। तो कह रहे हैं एच कार कि फैक्ट जो है एक बोरी की तरह है, जब तक कि आप उसमें कुछ भरेंगे नहीं तब तक वह खरा नहीं होगा, ठीक। तो कैसे फैक्ट क्या है? एक बोरी है। अब उसमें क्या करेंगे, फैक्ट को हम लोग डालेंगे और जब फैक्ट को डालेंगे तो वह बोरा जो है वह खड़ा हो जाएगा और वह जो खड़ा होता है वही इतिहास होता है। और यह यह बात कह के यह सूचित कर रहे हैं, यह बता रहे हैं कि कोई भी फैक्ट तभी बोलता है जब इतिहासकार उस तथ्य का उपयोग इतिहास लिखने में करता है। जैसे बहुत सारे लोगों का इतिहास नहीं लिखा गया। आप देखोगे कि आप इतिहास पढ़ते हैं तो मुख्य तौर पे संभ्रांत वर्ग के लोगों का इतिहास लिखा गया है, इलिट क्लास के लोगों का इतिहास लिखा गया है। और इलिट क्लास में भी किन लोगों का, जो लोग शासन में मैनेजमेंट में थे उनका, कुलीन वर्ग के लोगों का, चर्च में जो पादरी लोग थे उनका इतिहास लिखा गया है। लेकिन यदि सामान्य वर्ग की बात की जाए, यदि लोकल history की बात की जाए, जनजातियों की बात की जाए, या फिर जेंडर के आधार पर बात की जाए, महिलाओं की बात की जाए, तो उनका इतिहास को नकारा गया है, उनके फैक्ट को छुपाया गया है, यानी कि उनके फैक्ट को हिस्टोरियन ने कलेक्ट नहीं किया, बोरी में नहीं भरा, इसीलिए उनका इतिहास अब तक नहीं लिखा गया। हालांकि कुछ साल पहले, मेरे ख्याल से आज से 20-30 साल पहले इसकी कोशिश की गई है, तो महिलावादी इतिहास लेखन की भी शुरुआत की गई है। उसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे कि उसमें कौन-कौन से हिस्टोरियन काम कर रहे हैं या फिर काम कर रही हैं। इस बात का हम लोग भी ध्यान रखेंगे, एक एक करके चर्चा करेंगे। तो प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन के आलोचना के बारे में बस इतना ही, और जो प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन के बारे में पीछे हमने बताया उसको भी ध्यान रखेंगे। तो यदि शॉर्ट में बात करनी हो हमें सारांश के तौर पे, तो हम लोग कह सकते हैं कि प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन और अनुभववादी इतिहास लेखन एवं रोंकेवादी इतिहास लेखन के बीच में काफ़ी समानताएं हैं। और मुख्य तौर पे इसका जो क्रिएशन हुआ है वह जर्मनी के में हुआ है और 19वीं शताब्दी से लेकर के 20वीं शताब्दी के उत्तरार्ध तक इसका जर्मनी एवं विश्व के अन्य भागों पर प्रभाव रहा है। ठीक है, और इसमें इस विचारधारा के अंतर्गत मुख्य मुख्य हिस्टोरियन यह थे, जिसमें अमेरिका से भी थे, जर्मनी से भी थे, इटली से भी थे और इंग्लैंड से भी थे। ठीक है, लेकिन मुख्य तौर पे जर्मनी थे, जर्मनी से थे, रोंके थे, रोंके के शिष्य वगैरह थे। तो यहाँ तक यदि स्पष्ट है तो मेरे ख्याल से यह तीनों इतिहास लेखन आपको समझ में आ गया होगा और प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन पूरे तरीके से क्लियर हो गया होगा। इसमें आपको आगे कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। एक दो किताब का नाम है जो कि लास्ट में यदि इस पे आप रिसर्च करना चाहते हो और डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, हालांकि पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन इस पर आप पीएचडी करेंगे तो आगे चल करके किसी किताब वगैरह को आप पढ़ना चाहते हो तो इस पे कुछ किताबें लिखी गई है, उस किताब का नाम बता देता हूँ मैं आपको, वह किताब से सवाल पूछा जाता है और इन किताब का सहारा लिया गया है दरअसल इस चैप्टर को लिखने में। इसलिए मेरा मानना है कि इस किताब को भी आप जानिए ताकि इससे सवाल पूछा जाए तो कोई भी आपसे सवाल छूटे नहीं।
और दरअसल सवाल इसी से पूछा जाता है, किताब का नाम दे दिया जाता है और आपसे पूछा जाता है कि इस किताब का लेखक कौन है। तो ध्यान रखिएगा। और इसमें जो जो किताब मैं लिखवाने जा रहा हूँ यह सारा का सारा किताब फेमस है, ठीक है। पहले किताब की बात करते हैं, ई एच कार की किताब है, यह तो आप लोग जान रहे होंगे, what is history. E H Carr London में ट्रिनिटी कॉलेज में प्रोफेसर रहे हैं। दूसरे बात करते हैं, किताब का नाम है the truth of history, the truth of history, writer का नाम है सी बेहन मैकुला। तीसरे किताब का नाम है द लॉजिक ऑफ history. ये सब किताब पढ़ना जरूर, कभी मौका मिले तो, बहुत ही शानदार किताबें हैं सब। इनके भी राइटर हैं सी बहन मैकुला। और चौथे नंबर पे लिखें द नेचर ऑफ history. ये सारे के सारे किताब कोर्स वर्क में पढ़ाए जाते हैं। इनका नाम है आर्थर मार्बिक, ठीक है। और पब्लिकेशन वगैरह तो आपको लिखने की आवश्यकता नहीं है, उतना जानकर आप क्या करोगे। स्टीफन डेविस, किताब का नाम लिखिए एम्पिरिसिज्म इन history, लेखक का नाम है स्टीफन डेविस। छठे नंबर पे main current in sociological thought, कि लेखक का नाम है रेमंड, कपड़ा वाला नहीं, रेमंड आरो, ठीक है। यहां तक समझ में आ रही बात। सातवें नंबर पे ऊपर में लिख लीजिए, इनका नाम है history, सॉरी किताब का नाम बता रहा हूं, history मैन एंड रीजन, लेखक का नाम है मॉरिस मैंडेलवाम। और यदि स्पेस बच रहा है तो एक और लिख देते हैं ऊपर में, उसको भी लिख लीजिए। आठवें नंबर पे इसका नाम है सोशियोलॉजी, सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव, पर्सपेक्टिव्स, ठीक है। लेखक का नाम लिखें केनेथ थॉम्पसन, plus Jeremy Tunstall. ठीक है, तो एक बार आप किताब को लिख लीजिए, ठीक है, स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हो, लिख लें। और इस चैप्टर को हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे हम लोग एक नए लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप अपना एवं अपनों का ख्याल रखें और वीडियो पसंद आता है तो आप लाइक ज़रूर कीजिएगा और लोगों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हमारे चैनल के साथ कनेक्ट कीजिए। इसके लिए हम आपके बहुत बहुत आभारी रहेंगे। Thank you very much to join me. Bye bye, take care.